जिला मुखे आले हमीरपूर के भोटा चोकस्ती सर्भी सुधर सवा में निस्वार्थ सेवा परिवारदवारा रगतदान शीवर का आयोजन किया गया। शीविर में 45 रगतवीर दवारा रगतदान किया गया। निस्वार्च सेवा के संस्था पक नरेश कुमार भाटिया ने पतरकारों से रूपरू होते हुए कहा कि संस्था का उदेश्य जरूरत के समय रोगियों को रगत और एंबुलेंस की सेवा उपलब्द करवाना है जिससे जरूरत मंद लोगों को किसी परशानी से जूजना ना पड़े अध्यक्ष ने कहा कि रगदान से बड़ा कोई दान नहीं होता संस्था के संस्था पग नरेश भाटिया ने संस्था के सविश दोस्यों और रगदान बीरों का धन्यवार करते हुए कहा कि आने वाले भविश्य में संस्था दोवारा भवीन परकार कि समा सेवा के का शीवे आयूजित किया गया और इसका वेनियों था सुधार सवा हमिरपूर और लगभग पचास युवाओं द्वारा रखदान दिया गया तो मेरा दिल की घराईयों से उन सभी युवाओं का बहुत बहुत धन्यवाद है और मैं आशा करता हूं कि ये हमारी सेवा आगे भी जारी रहेगी और जिस तरह से आज युवाओं ने हमारा साथ या आगे भी ऐसे ही देंगे बहुत से युवा ऐसे थे जिन्होंने पहली बार रखदान दिया तो बहुत खुश भी थे और उन सबने रखदान का आगे भी करने का संकल्प लिया है तो जो भी समाज के लिए आगे कारे किये जाएंगे नी स्वार्थ सेवा दोरा वो ऐसे ही चलते रहें तो एक बार फिल से मैं उन्हें वाउं का धन्यवाद करना चाहूंगा जो हमारे साथ जुड़े एक मैसेज पर वो हमारे साथ जुड़े और आगे भी ऐसे ही शिविर चलते रहेंगे और ऐसे ही न देने की जरूरत पड़ती है जैसे गरीब लोग होते हैं उन्हें एंबुलेंस नहीं मिलती है और अन्य जो लोग होते हैं जो की एंबुलेंस अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो हमारी निश्वास सेवा की तरफ से उन्हें एंबुलेंस भी एफोर्ड करवाई जाती है शिविर म पहली वार बलड दिया है, कैसा नुभब कर रहे हैं? बड़ अच्छे महसुस हो रहा है, रखत दान महादान है और समाज में हम जितना से हो कर सकते हैं समाजी परिवेश में, रही बड़ी हैं. कितने वींभा बलड दिया सराज़? मैंने फस्ताइम दिया है. बहुत बहुत सुब कामना है आपको सेर आज पहली बार रखदान कर रहे हैं आप कैसा महसूस हो रहा है आज बहुत अच्छा महसूस हो रहा है जितना कभी मेरे को पहले महसूस नहीं हुआ मैं तो यही बहुतता हूँ कि रखदार की लिए इस सबसे महादान है और इससे बड़ा दान कोई नहीं है इसलिए रखदान महादान होक ले आज आज निस्वार्थ सेवाद वारा रखदान सिवर का हुजन किया जा रहा है और बड़ी संख्या मैं यहां पर वहाँ ने क्या कहना जाएंगे सर ऐसा है कि रखदान एक बहुत पुन्ने का काम है और मैं तो नौजवान साथियों के साथ उनको यह एक मैसिज देना चाहता हूं कि सभी रखदान करें क्योंकि अमरजंसी में किसी के भी काम आता है यह लड़ तो यही है मेरी सबसे गुजारिस की अमिरपूर्चे राजेश खन्ना की रिपोर्ट